घर में की गई ये कुछ आदतें आपके घर में धन और लक्ष्मी को रोकती हैं। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि हमारे घर में जाने अनजाने में कुछ गलतियाँ ऐसी हो जाती हैं जिनकी वजह से हमारे घर में दरिद्रता आने लगती है, हमारे काम बनते बनते रोकने लगते हैं और हमारे घर में लक्ष्मी जी आने से रोकने लगती हैं, यानी लक्ष्मी हमसे रूठने लगती है। कौन सी हैं वो आदतें? ये आदतें आपके घर के परिवार के जितने सदस्य हैं उनके द्वारा ही जाने अनजाने में होती हैं। जो बातें आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, इन बातों का क्रमबद्ध तरीके से यदि आप ध्यान रखते हैं तो आप मानकर चलिए कहीं हद तक आपके घर में आ रही जो परेशानी है उनसे आपको मुक्ति मिलने लगती है। जो गलतियां जाने अनजाने में अब तक आपके घर में, आपके परिवार में आपसे होने लगी थी। जीवन में बहुत सारी चीजें कुंडली के अनुसार ही या वास्तु के अनुसार ही खराब नहीं होती, जाने अनजाने में भी बहुत सारे कार्य हमसे ऐसे होते हैं जिनकी वजह से समस्याएं जीवन में आने लगती हैं। वीडियो हमारा आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में राधे राधे लिखें। आप हमें लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें। राधे राधे मित्रों, स्वागत है ASTRO ASRAM पर। आज हम बात कर रहे हैं इस वीडियो में कुछ ऐसी गलतियों की या कुछ घर में ऐसे लोगों की आदतों की जिनकी वजह से हमारे घर में लक्ष्मी जी रूठ जाती हैं, या हम कह सकते हैं हमारे काम नहीं बनते हैं, या हम कह सकते हैं कि घर में किसी न किसी प्रकार से दरिद्र जैसा हाल या दरिद्रता जैसा हाल होने लगता है। आप जाने अनजाने में की गई इन गलतियों का अपने जीवन पर सीधे-सीधे प्रभाव देखते हैं। क्या है वो गलतियां, आपको इनका विशेष ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना चाहिए, आपके घर में जब भी कोई भी व्यक्ति प्रवेश करता है, आपके परिवार का या बाहरी व्यक्ति, तो आपको अपने परिवार का विशेष रूप से ध्यान रखना ये चाहिए कि घर में जूते चप्पल इधर उधर फैलाकर नहीं उतारने चाहिए। एक जगह आप घर में बनाइए जहां पर जूते चप्पल उतारे जाते हैं, वो बिखरे हुए अव्यवस्थित तरीके से ना हो। जाने अनजाने में अगर ऐसा होता है तो ये भी लक्ष्मी जी ना आने का एक कारण है। दूसरा, आप देखिए कि आप अपने घर में देखेंगे तो किसी भी रूम में कहीं भी कपड़े फैले हुए पड़े हैं, बिस्तर आपका ठीक स्थिति पर नहीं है, बेडशीट ठीक नहीं लगी हुई है, आपके तकिए पिलो इधर उधर पड़े हुए हैं, या किसी भी कमरे में किसी भी अलमारी में कैसे भी कपड़े पड़े हैं, वो तरीके से नहीं रखे गए हैं, फैले हुए पड़े रहते हैं। आप मानकर चलिए ये भी एक कारण है। घर में बर्तन धोने का जो समय होता है, बर्तन धोने के अलावा लगभग हर समय पर आपके घर में, आपके किचन में झूठे बर्तन रहते ही हैं। तो आप मानकर चलिए ये भी एक कारण है लक्ष्मी जी के रूठ जाने का या लक्ष्मी जी के आपके घर में प्रवेश ना करने का।
इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो आपके घर में जब भी बाल बनाए जाते हैं, यानी कि खास तौर पर महिलाएं इस चीज को ध्यान रखें कि जब भी आप बाल बनाती हैं, बाल काटती हैं और कुछ बाल आपके कंघे में जब आ जाते हैं, उनको आप निकालकर कंघे को हाथ के हाथ साफ करके आप उन बालों को अपने डस्टबिन या जहां भी आप अपने कूड़ा डालते हैं वहां पर आपको रखने चाहिए, क्योंकि बालों को, पूरे शरीर के बालों को शनि का रूप दिया गया है और कंघे में लगे हुए बाल आपके घर में शनि का प्रवेश कराते हैं, या आपने निकालकर अगर नीचे डाल दिए हैं, इधर उधर अगर वो घूमते हैं घर में, तो भी शनि का वास यानी निगेटिव एनर्जियों का वास आपके घर में रहता है। इसके अलावा यदि आपके घर में कोई भी व्यक्ति सोता बहुत ज्यादा है, यानी कि उसका उठने का सुबह समय नहीं है, यानी कि दिन में सोए कोई प्रॉब्लम नहीं, रात में सोए कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन सुबह उठने का समय उसका अनियंत्रित है, यानी कि वो 11 बजे भी उठ रहा है, 10 बजे भी उठ रहा है, 12 बजे भी उठ रहा है, ये गलत है। इससे भी आप मानकर चलिए घर में दरिद्रता का वास रहता है। इन सब बातों का जाने अनजाने में हो रहे गलत तरीके से प्रयोग आपके जीवन पर प्रभाव डालता है, जो नकारात्मक प्रभाव कहलाता है। वीडियो हमारा आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में राधे राधे लिखें। आप हमें लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। राधे राधे।